राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी लोग सदैव सुखी व संपन्न रहें। VP COW LOVER चैनल की तरफ से आप सभी अन्नदाताओं के चरणों में नमस्कार। मेरे प्यारे साथियों, आजकल बरसात का मौसम चल रहा है। काफ़ी मेरे सामने सूचनाएं आ रही हैं, मेरे पास ऐसी खबरें आ रही हैं कि आप लोगों की गाय या भैंस की एक थन की धार पतली हो गई है, या एक थन छोटा हो गया है, या एक थन में पेन के रिफिल जैसी अंदर एक नस टाइट हो गई और दूध नहीं आ रहा है। कभी-कभी देखने में आता है कि एक थन के निचले हिस्से में एक गांठ बन जाती है, दूध नहीं निकल रहा, या दूध का फव्वारा निकल रहा है। कभी-कभी ऐसा देखने में आता है कि एक थन जो है अन्य तीन थनों की अपेक्षा थोड़ा सा ऊपर उठ गया, छोटा हो गया है, और उस थन के ऊपर वाला जो अडर का हिस्सा है वो हल्का काला पड़ने लगा, उस पर हल्के हल्के रिंकल आने लगी हैं, और अन्य थनों में यह दो-दो लीटर दूध आ रहा है तो उस थन में जो छोटा हुआ है उसमें डेढ़ लीटर या आधा लीटर या एक पाव दूध आ रहा है। कभी-कभी देखने में आता है कि हमारी गाय भैंस के दूध में हल्का लाल रंग के कण आ रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है कि दूध फटा हुआ आता, पानी अलग आ रहा, दूध अलग आ रहा है। इन सारी समस्याओं को लेकर हम बहुत सारे वीडियो बना चुके हैं। यदि आप हमारी प्लेलिस्ट में जाएंगे आपको एक से एक बढ़िया वीडियो मिल जाएंगे, उनमें कुछ सॉल्यूशन मिल जाएगा। अब उन सारी समस्याओं को, जो भी समस्याएं आपके गाय भैंस के थनों में क्रिएट होती हैं, अडर में क्रिएट होती हैं, या अडर टाइट हो जाता, पत्थर जैसा हो जाता है, कब का इलाज होता है। यदि एक सप्ताह पुरानी कोई भी बीमारी है तो आप पिछले वीडियो देख करके अपनी बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं। ये वही बीमारी 10 दिन हो गए, 15 दिन हो गए, 6 महीना हो गए, 1 साल हो, लंबी पुरानी बीमारी हो चुकी है, उस कंडीशन में मैंने एक नया फार्मूला तैयार किया हुआ है जिसको प्रयोग करने के बाद आपकी गाय भैंस के थन बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, चारों थनों में बराबर दूध की मात्रा आएगी। तो चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। मेरे प्यारे साथियों, सफ़ेद फल कटेरी, जिसको फल कटैया के नाम से भी जानते हैं, उस पर छोटे छोटे सफ़ेद रंग के फल आते हैं, कांटे होते हैं पूरे पर, और उस पर फूल भी सफ़ेद रंग के ही आते हैं। उसकी जड़ का पाउडर 50 ग्राम आपको इकट्ठा करना है। देसी बबूल की फली, फली के अंदर छोटे छोटे दाने निकलते हैं, उनका तेल 50 ग्राम, अरंडी का तेल 50 ग्राम, मोरिंगा जिसको सहजन के नाम से भी जानते हैं, मोरिंगा की फली होती है, उसके अंदर भी दाने निकलते हैं, उन दानों का तेल 50 ग्राम, अर्जुन, अर्जुन एक पौधा होता है जिसके बीज का तेल होता है, वह तेल आपको 50 ग्राम कलेक्ट करना है। फुलवा, फुलवा का तेल 50 ग्राम, 10 ग्राम तंबाकू वाला चूना, 25 ग्राम लाहौरी नमक, 25 ग्राम लाल फिटकरी। मेरे प्यारे साथियों, इन सभी चीज़ों को, लाल फिटकरी, लाहौरी नमक, इनको अच्छी तरीक़ा से इतना बारीक करके पीस लीजिए कि एक पाउडर बन जाना चाहिए। जब वह पाउडर बन जाता है, हमने ये तेल इकट्ठे किए हैं, इनमें अच्छी तरीक़ा से हम मिक्स कर देंगे इतने को। ये मिक्स करने के बाद एक आती है आमा हल्दी, जिसको अम्बा हल्दी के नाम से भी जानते हैं। काफ़ी बड़ी-बड़ी होती है और छोटे-छोटे टुकड़े करके सुखाई जाती है वो हल्दी। वह आप 50 ग्राम लेकर आइए और अच्छी तरीक़ा से पीस कर पाउडर बना लीजिए, वो भी उसमें मिला लीजिए। मिला करके एक क्रीम जैसी बन जाएगी। जब ये क्रीम तैयार हो जाएगी, उस क्रीम को आप सुबह और शाम अपनी गाय भैंस के थनों पर और जहां पर अडर पत्थर जैसा हो गया हो उस पर लेप करना है। दूध निकालने के बाद में बराबर ये लेप 15 दिन तक चलेगा। इससे क्या होगा मेरे प्यारे साथियों, दूध की पतली धार है मोटी हो जाएगी, थन के अंदर रिफिल जैसी बन गई वो भी ठीक हो जाएगी, गांठ हो रही है थन में वो भी ठीक हो जाएगी, पत्थर हो गया अडर वो भी मुलायम हो जाएगा। कभी-कभी क्या होता है, एक साइड काफ़ी बड़ी हो जाती है अडर की, एक साइड ऊपर टंग जाती है, तो जो बड़ी हुई साइड है स्वेलिंग वाली, उसकी स्वेलिंग को भी कंट्रोल किया जा सकता है। ये तो हुई थनों से रिलेटेड समस्या का समाधान। अब चलते हैं कि जो दूध कम ज़्यादा हो गया थनों में, दूध नहीं आ रहा, उसके लिए हमें क्या करना। मेरे प्यारे साथियों, न्यूरोकाइंड फोर्ट या न्यूरोविन फोर्ट टेबलेट जो हम लोग खाते हैं, उसकी 10 टेबलेट आपको एक दिन में खिलानी है। अपने पशु को कैसे खिलानी है, चाहे पीस कर खिला सकते हो, रोटी में खिला सकते हो, आटा में खिला सकते हो, या फिर चारे में डाल सकते हो, ऐसे ही खा लेगा। 10 टेबलेट। दो टेबलेट खिलानी है आपको सेंजॉल फोर्ट, ये शंकर फार्मा की है, बहुत बढ़िया टेबलेट है। इससे जितने भी दूध में यानी कि कमी आती है वो दूध पूरी तरीके से बढ़ जाता है। न्यूरोविन फोर्ट जो गोली है वो आपकी ब्लॉक हुई नसों को पूरी तरीका से खोल देता है। यदि आपने ये सॉल्यूशन बराबर पंद्रह दिन कर लिया तो आपकी गाय भैंस के थनों में कितनी भी पुरानी समस्या हो वो भी क्लियर हो जाएगी, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं बचेगी। और हाँ मेरे प्यारे साथियों, यदि आप लोगों के पास ये सामग्री उपलब्ध नहीं होती है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और हमारे यहाँ से बाई पोस्ट ये दवाइयाँ मंगवा सकते हैं।
यदि इन केस ऑफ फ्यूचर आपके पशुओं को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी होती है, दिक्कत होती है, तो आप 24 घंटे हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप सॉरी व्हाट्सएप कर सकते हैं, जिससे हम आपके पशुओं की समस्या का समाधान कर सकें। और ये नंबर चल रहा है सत्तानवे साठ इकहत्तर पैंतीस चालीस। आप इस नंबर पर कभी भी व्हाट्सएप कर सकते हैं। फिर मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय राम जी की।